हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? अच्छे से हैं? चलिए स्वस्थ रहे, मस्त रहें और पढ़ाई में भी ज़बरदस्त रहें। मैं Hero Singh Rawat, PGT in commerce, department of school education Haryana, EDUSAT broadcasting के माध्यम से इन दिनों बारहवीं कक्षा के अकाउंटेंसी विषय में हम financial statements of not for profit organisation, लाभ न कमाने वाली संस्थाओं के वित्तीय विवरण अध्याय पर चर्चा कर रहे हैं। आज हमारा इसी कड़ी में ये लेक्चर नंबर चार है। आज के लेक्चर में हम चर्चा करेंगे specific funds, treatment of specific funds. जो विशिष्ट कोष हैं, विशिष्ट फंड्स हैं, उनका किस प्रकार से ट्रीटमेंट किया जाता है, कहाँ दिखाया जाता है, कैसे दिखाया जाता है। आपके सामने रिसिप्ट एंड पेमेंट क्वेश्चन में दिया होगा। जानते ही हो कि receipt and payment cash book की समरी है। रिसिप्ट्स हुई हैं, प्राप्तियां, एक तो हमें मैच फंड से मिला है। ये क्या होता है? हमने मैच के लिए पैसा एकत्रित किया और लोगों ने हमें मैच करने के लिए पैसा दिया, तो हमारे पास मैच फंड हो गया पाँच लाख इकट्ठा, यानी पाँच लाख आया, और तीन लाख हमें सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड हुआ है, चंदा, जिसे मेंबरशिप फीस भी कहते हैं। कुल मिला के आठ लाख की प्राप्ति हुई। आठ लाख में से हमने पचास हजार तो किराए देने में लगा दिया और दो लाख रुपए मैच के खर्चों में लगा दिया। वैसे तो बहुत कुछ आना था, लेकिन हम केवल फोकस करें एक पॉइंट पर, तो हमारा पॉइंट फिलहाल फंड्स का है। तो हमने मैच में एक्सपेंस करे, खर्चे किए दो लाख रुपए। लोगों से मैच के लिए पांच लाख एकत्रित हुए और उसमें से हमने दो लाख रुपए खर्च कर दिए। क्यों लिए थे? मैच के लिए लग गए। तो कैसे शो करेंगे? देखिए, जो ये चंदा मिला है वो तो सामान्य आय है, इसलिए ये तो मान के चलेंगे हर साल मिलता है। यहां पर इनकम में बाई सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड।
दो, अ, तीन लाख इनकम में शो कर। मैच फंड को थोड़ी देर के लिए छोड़ रहा हूं, यहां पर रेंट पे किया है, सामान्य खर्चा है, सामान्य खर्चे हैं तो यहां पर आ जाएगा टू रेंट पचास हजार, ठीक। मैच का एक्सपेंसेस दो लाख और मैच फंड पांच लाख, क्योंकि स्पेसिफिक फंड है, विशेष फंड है ये, ये पैसा जो एकत्रित हुआ है ये केवल मैच के संबंध में ही खर्च होगा, इसलिए इसे सामान्य आय में नहीं लिखते, इनकम में नहीं डालते। तो कहां रखेंगे? लायबिलिटी साइड। मैच फंड पांच लाख, मैच एक्सपेंसेस दो लाख। बच्चों यदि मेरे पास मैच फंड ना होता, ना होता तब भी मैच का खर्चा होता, तो मैच के एक्सपेंसेस को हम यहां पे लिखते हैं टू मैच एक्सपेंसेस दो लाख। कब कब लिखते? जब मेरे पास मैच फंड ना होता, लेकिन अब तो है, तो है तो यहां पर इसे एक्सपेंसेस में शो नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि वो पैसा मैच फंड में से ही तो जाना चाहिए, मैच फंड भी तो कम होना चाहिए ना। जो आपने मैच फंड इकट्ठा किया है वो किस लिए इकट्ठा किया? मैच के लिए, तो करो तो उसमें से लेस करो। इसलिए बच्चे यहां पर लेस मैच एक्सपेंसेस हो जाएगा दो लाख रुपए और तीन लाख रुपए यहां पर आ जाएगा। यानी अब आपका मैच फंड तीन लाख रुपए बच गया है। अगले वर्ष फिर आप इसमें से कुछ खर्च करोगे, मान लेते हैं एक लाख खर्च करते हैं, तो जो तीन लाख बचा है नेक्स्ट ईयर की बैलेंस शीट में पहले तीन लाख जाएगा, उसमें से एक लाख रुपया कम कर दिया जाएगा। ऐसे करते धीरे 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 मैच फंड खत्म हो जाएगा। तो क्या सीखा हमने? यदि हमारे पास कोई विशेष फंड है उसे लायबिलिटीज में दिखाएंगे और उससे संबंधित किया गया खर्च उसी में से लेस करेंगे। क्लियर हो गया? अब दूसरा क्वेश्चन करते हैं। बाय द वे ये एक्सपेंसेस दो लाख की बजाय पांच लाख हो जाए तो, मेरा ये तो कैश तो फर्क पड़ेगा क्योंकि टोटल आठ लाख है, पाँच पचास और ये पाँच पचास और ढाई लाख रुपए रह जाएगा। पर हुआ ना खर्च पाँच लाख ही। तब भी मैच फंड में से मैच एक्सपेंसेस पाँच लाख जाएंगे तो यहाँ पर खत्म हो जाएगा, कुछ नहीं रहेगा। यही तो हुआ, फंड में से एक्सपेंसेस लग गए। सिचुएशन नंबर तीन, पहले क्या थी, यदि केवल एक्सपेंसेस होता, फंड ना होते हमारे पास, एक्सपेंसेस होता है। नंबर दो, यदि मेरे पास फंड भी है, एक्सपेंसेस भी है, लेकिन एक्सपेंसेस कम थे तो हमने उसमें से लेस कर दिया। नंबर तीन, यदि दोनों बराबर हो जाएं तो इसमें से लेस कर दिया। नंबर चार, यदि ये फंड बढ़ जाए, पांच लाख की बजाय छह लाख हो जाए, तो फिर ये तो टोटल में फर्क पड़ेगा, ये एक लाख और कम हो जाएगा, पर खर्चा तो ज्यादा हो गया ना, किससे, जो मेरे को मैच के लिए फंड मिला था। तो यदि मेरे फंड कम पड़ जाए, फंड कम पड़ जाए तो यहां पर दिखाएंगे टू मैच एक्सपेंसेस छह लाख रुपए लेस मैच फंड पांच लाख और एक लाख रुपया हमारा खर्चा बन जाएगा। कब? जब ये फंड से ज्यादा हो जाए, एक्सीड कर जाए, बढ़ जाए। तो यदि मेरे मैच के खर्चे ज्यादा हो गए हैं तो उसमें से मैच फंड को लेस करने के बाद जो बाकी खर्चा बच गया उसे फिर एक्सपेंसेस में शो करेंगे। पहले वाली तो बात हो गई शुरू वाली कि केवल मैच एक्सपेंस होता तो यही आता, लेकिन फंड था तो फंड ही अपनी तरफ खींच के ले आया, और यदि फंड कम पड़ जाए तो भाई जितना फालतू है वो फिर एक्सपेंसेस हो जाएगा। ठीक है, क्लियर कट। चलिए अब आगे चलते हैं। अब बच्चों थोड़ा सा और बदलाव करें क्वेश्चन में। हमारे पास मैच फंड पांच लाख आया है, चंदा तीन लाख आया है और interest received on match fund investment पंद्रह हजार आया। इसको थोड़ी देर में समझाते हैं, पहले इधर देखते हैं क्या हुआ। रेंट में पचास हजार खर्च हो गए, मैच में दो लाख खर्च हो गए। अगर मैं देखूं पांच लाख रुपए मेरे पास फंड आया था, दो लाख मैंने खर्च कर दिया, फिर भी मेरे पास तीन लाख बचा था।
आप बताना, यदि आपके घर में पैसे बच जाएं तो आप क्या करते हो? क्या करते हो? संदूक में बंद रखते हो या उसे क्या सोचते हो कि कहीं इन्वेस्ट कर दिया जाए कुछ समय के लिए जब तक उसकी ज़रूरत नहीं है? क्योंकि इन्वेस्ट करने के दो फायदे हैं। नंबर एक, इन्वेस्ट करने से कुछ उस पर ब्याज या प्रतिफल जो भी लाभ वगैरह मिलेगा, एक तो वो मिलेगा कुछ एक्स्ट्रा बन के, और दूसरे घर में धरे हुए तो चोरी होने के और एक्स्ट्रा वेजेंट फालतू खर्च होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर हमारे घर में पैसा रहेगा तो हम किसी भी समय पता नहीं कब कहाँ ज़रूरत पर उसे खर्च कर देंगे, लेकिन नहीं होता तो हम कई बार उस बात को टाल भी देते कि चलो फिर कभी से, है कि नहीं? तो इसलिए दोनों ही फायदे हैं। तो जो हमारे पास मैच फंड बचा हुआ था, हमने कहा अगले साल अभी तो 12 महीने या कुछ महीने पड़े हैं, उसके बाद होगा, अरे इतने दिन तक के लिए क्यों नहीं इसे इन्वेस्ट कर दिया जाए। तो कुछ समय के लिए उसमें से इन्वेस्ट कर दिया, तो हमने match fund investment 10% match fund investment में डाल दिया, वो भी 1 अप्रैल को 2019 को। ये रेट कोई सी भी हो सकती है, वो आपको दी होगी, और जब ना दी हो तो आप कहना कि हम मान लेते हैं कि साल के शुरुआत में हुआ है, ठीक है, शुरुआत में मानने से इजी रहेगा। वैसे तो आपको दिया ही हुआ कब किया था। चल जो भी बैलेंस बच गया बच गया। तो देखिए जो मैच फंड इन्वेस्ट किया था, तो जब कहीं इन्वेस्ट करोगे तो वहां से कुछ ब्याज भी तो मिलेगा, मिला है ना, <coughs> हमें पंद्रह हजार रुपये ब्याज मिला है, ठीक है। अच्छा, आप कैसे करेंगे? देखिए बच्चों, मैच फंड तो यहां लिखा जाएगा पांच लाख रुपए, ओके, और जो मैच फंड इन्वेस्टमेंट में किया है आपने, वो एक संपत्ति है। जब तक हमारे पास वहां रखा हुआ इन्वेस्टमेंट है वो हमारे लिए संपत्ति है। तो मैच फंड इन्वेस्टमेंट यानी ten percent match fund investment आपका दो लाख रुपए का है, ठीक है। बाकी तो वही है, मैच ये चंदा तो रिसिप्ट सब्सक्रिप्शन तो अपने यहीं पे आएगा इनकम में, बाई सब्सक्रिप्शन तीन लाख रुपए, टू रेंट पचास हजार रुपये, मैच खर्च इसमें से ही लेस होगा, लेस मैच एक्सपेंसेस दो लाख रुपए, तीन लाख रुपए बच गए।
ठीक है। अच्छा, यहां पर इंटरेस्ट मिला है पंद्रह हजार, तो इंटरेस्ट है तो इनकम है, हर साल मिलेगा जब तक इन्वेस्ट रहेगा, तो मुझे यहां पे इनकम में दिखाना चाहिए। लेकिन रुक जाओ, इनकम में नहीं दिखाएंगे। क्यों? क्योंकि ये स्पेसिफिक फंड से संबंधित इनकम जनरेट है, एक विशेष फंड से संबंधित से प्राप्त आय है, इसलिए इससे संबंधित प्राप्त आय को भी इनकम ना मानते हुए मैच फंड में ही डालेंगे। मैच फंड बढ़ेगा ना कि इनकम। तो याद रखने की चीज है, यदि कोई विशेष फंड हो, विशिष्ट फंड हो और उसमें से कुछ पैसा इन्वेस्ट कर दिया गया है और उससे यदि कोई आय होती है, उसको जनरल आय नहीं मानेंगे, उसे विशेष आय मानते हुए इसी में जोड़ेंगे। तो इसमें जोड़ेंगे add interest on match fund investment. कितना भाई? पंद्रह हजार रुपये, तीन लाख पंद्रह हजार हो गए। ठीक है, लेकिन एक बात देखो, जब मैंने दस परसेंट पे दो लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं और वो भी वर्ष के शुरू में किए हैं, तो पूरे एक साल में दस परसेंट के हिसाब से तो मुझे बीस हजार रुपए मिलने चाहिए थे। क्या कहते हैं आप, है कि नहीं? भाई जब एक अप्रैल को ही इन्वेस्ट किया हुआ है तो पूरे साल इन्वेस्ट है, तो आप पूरे पैसे तो मांगोगे, लेकिन दो लाख का दस परसेंट जो बीस हजार बनता है उसमें से तो पंद्रह हजार ही मिला है, पांच हजार तो नहीं मिला। तो आप क्या करेंगे, पांच हजार और आय है लेकिन विशिष्ट आय है, इसलिए इसमें जोड़ेंगे add accrued interest on match fund investment. कितना भाई? पांच हजार जोड़ के टोटल इसे तीन लाख बीस हजार ही बना देंगे।
ठीक है, तीन लाख बीस हजार रुपये ही हो जाएगा। क्लियर हुआ? लेकिन पांच हजार तो अभी आया ही नहीं, ये तो ठीक है इसमें जोड़ दिया, आया तो नहीं है, तो इसलिए उसे यहां पर एसेट्स भी माना जाएगा, accrued interest on match fund investment पांच हजार। तो देखिए क्या सीखा आपने, कुल मिला के मैं साधारण भाषा में कहूं दो लाख रुपए का दस परसेंट से कुल मिला के बीस हजार ब्याज होना चाहिए था, तो हम बीस ही जोड़ेंगे, पंद्रह और पांच बीस, चाहे इकट्ठा करके जोड़ दो, add interest on match fund investment की रिसीव्ड फिफ्टीन प्लस एक्रूड, तो टोटल बीस जोड़ा जाएगा। लेकिन क्योंकि बीस में से पंद्रह तो रिसीव हो गए और पांच अभी तक रिसीव नहीं हुए, तो पांच नहीं हुए तो पांच हमें मिलने हैं, और क्योंकि मिलना बाकी है तो हमारे लिए संपत्ति हो गई, तो ये एसेट्स में चला जाएगा, accrued interest on match fund investment. ठीक है बच्चे, क्लियर हुआ? नहीं समझ में आया तो आप इसे दोबारा भी देख सकते हैं। ओके, यहां तक आपका हो गया है। अब इससे आगे चलते हैं बच्चों, एक और उदाहरण से अब हम समझते हैं। रिसीप्ट एंड पेमेंट में इस बार मैच फंड की बजाय बिल्डिंग फंड है। क्या है? बिल्डिंग फंड। जैसे कोई मंदिर और वहां पर और एक बड़ा मंदिर बनाना चाहते हैं, तो लोगों ने अपनी तरफ से श्रद्धा से दान दिया कि भाई ये बिल्डिंग बनाने के लिए मेरी तरफ से, मंदिर बनाने के लिए मेरी तरफ से फंड। तो हमारे पास पाँच लाख रुपए बिल्डिंग फंड आया है। ठीक है, तीन लाख चंदा आया, टोटल आठ लाख हुआ। इसमें से एक लाख हमने कोई रेंट दे दिया और बिल्डिंग कंस्ट्रक्टेड हो गई तीन लाख की। जरूरी थोड़ा कि सारा का सारा पैसा एक ही साल में लग जाए, हो सकता है इतना ज़्यादा पैसा हो कि वो कई वर्ष तक चलता रहे या अगले कुछ वर्ष तक चले। तो हुआ ना, पाँच लाख में से हम इस साल तीन लाख का ही कंस्ट्रक्शन कर सके। <clears throat> तीन लाख हमने बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में लगा दिया और बाकी जो हमारा बैलेंस बच गया चार लाख रुपए। कैसे करेंगे? तीन लाख रुपए जो चंदा मिला वो यहाँ आएगा इनकम में, एक लाख एक्सपेंसेस रेंट का, रेंट में एक्सपेंसेस में आ जाएगा, इसमें इनकम एंड एक्सपेंडिचर के एक्सपेंसेस में। जो बिल्डिंग फंड है वो स्पेसिफिक फंड है, इसलिए लाइबिलिटीज में आएगा बिल्डिंग फंड पाँच लाख रुपए। और क्योंकि आपने बिल्डिंग कंस्ट्रक्टेड की है, कंस्ट्रक्ट की है, बनाई है, मैच में तो खर्च हो जाता था, वो तो हाथ में कुछ भी नहीं रहता था, लेकिन इसमें तो <clears throat> खर्च करोगे तो एक संपत्ति उभर के आएगी, नहीं आएगी? जब आप ईंट खरीदोगे, सीमेंट खरीदोगे, मिस्त्री से बनवाओगे तो ढांचा बनेगा कि नहीं? तो बन गया ना ढांचा, तीन लाख रुपए का ढांचा बन गया। तो हमारी तीन लाख रुपए की एक संपत्ति बन गई। पिछले जो मैच फंड में था वो मैच एक्सपेंसेस एक्सपेंसेस हो गया था, लेकिन इस बार तो एक संपत्ति बन के उभरी है। तो इसलिए हमारी ये एसेट्स बन जाएगी बिल्डिंग तीन लाख रुपए। देखा जाए <clears throat> पिछले क्वेश्चन में हमने पाँच लाख में से तीन लाख माइनस किया था, किया था ना, तो हमारे पास मैच फंड दो लाख बच गया था। इस बार हमने <clears throat> इधर पाँच लाख लिख दिया, उधर तीन लाख लिख दिया, तो देखा जाए तो तब भी दो लाख ही फंड बचा, लेकिन इसमें तो पाँच लाख का पाँच लाख दिखाई देता है। तो बच्चे, यदि किसी फंड से खर्च करके भी किसी संपत्ति का निर्माण होता हो तो जितने की निर्मित हो गई वो संपत्ति उधर हो जाएगी। लेकिन एक बात तो तय, <clears throat> कोई पूछे बिल्डिंग फंड कितना बचा हुआ है तो आप क्या कहोगे पाँच लाख है, पाँच में से तो तीन लाख लग गया, तो ये तो तीन पाँच का पाँच दिखाई दे रहा है। तो ऐसे क्वेश्चंस में हम क्या करते हैं, यहाँ पे लेस भी करते हैं। <clears throat> लेस दो लाख रुपए, तीन लाख रुपए, <clears throat> और दो लाख रुपए आपका यहाँ पे बचेगा, तीन लाख लेस करेंगे। लेकिन अब थोड़ा सा बदलाव है, थोड़ा सा ध्यान देना। तीन लाख जो लेस होगा, मानता हूं कि बिल्डिंग फंड कम हो गया, लेकिन जितना इसमें से लेस होगा वो मेरा पार्ट बन गया, मेरी पूंजी बन गई। जब लोगों ने मुझे पाँच लाख रुपए दिया था या मंदिर को पाँच लाख दिया था, तो क्या पाँच लाख मंदिर की संपत्ति कुल पूंजी बन गई थी? नहीं, <clears throat> क्योंकि वो उसने कंस्ट्रक्ट करना था। लेकिन जब तीन लाख का पार्ट बना दिया तो तीन लाख तो अब अपना बिजनेस का, सॉरी मंदिर का ही हो गया। तो इसमें से तीन लाख जो लेस करेंगे वो करेंगे ट्रांसफर्ड to capital fund. यहां से तीन लाख रुपए कम करके जो नीचे कैपिटल फंड होता है, जैसे कि बिजनेस में तो कैपिटल कहलाती है और नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में कैपिटल फंड कहलाता है, उसका पार्ट बन जाएगा। <clears throat> मान लेते हैं कि पहले का है ही नहीं, वैसे तो क्वेश्चंस में जब पिछली बैलेंस शीट आएगी, मैंने तो अभी नहीं बनाई होती तो पीछे से कैपिटल फंड आता है, और अगर पहला पहला वर्ष है तो पिछला बैलेंस नहीं है, तो ये है। प्लस जो यहाँ पे सरप्लस आता है, सरप्लस कहाँ से आता है? इनकम और एक्सपेंडिचर से। जैसे कि इसका टोटल तीन लाख करें, तीन लाख किया, तीन लाख में से एक लाख गया तो दो लाख रुपए बच गया, तो दो लाख को कहेंगे to excess of income over expenditure, और ब्रैकेट में क्या लिख देंगे? सरप्लस। तो यहां पर दो लाख रुपए इसमें जुड़ जाएगा, ठीक है। और जो ऊपर से तीन लाख ट्रांसफर किया है वो इसमें जुड़ जाएगा, add transferred from building fund, कितना भाई? तीन लाख रुपए। ऐसे करके पांच लाख यहां हो जाएगा। दिख रहा है ये पांच लाख, लीजिए पांच लाख रुपए। और इसको जब ये हो चुका, ये हो गया, इसमें लास्ट बैलेंस सीडी बचा था, ये तो क्या था? कैश का बैलेंस, वो कैश बैलेंस तो यहाँ आएगा ही आएगा ही, कैश इन हैंड चार लाख रुपए। तो देखिए इसका टोटल कितना हो रहा है? सात लाख रुपए, और इसका टोटल कितना हो रहा है? सात लाख। तो क्या सीखा आपने, फिर से समझाता हूँ शॉर्ट में।
अगर कोई एक्सपेंसेस होता स्पेसिफिक फंड से तो वो तो लेस होता, लेकिन यदि कोई कंस्ट्रक्ट होता है, किसी संपत्ति का निर्माण हो जाता है, तो ठीक है जितने की संपत्ति बन गई इधर आ गई, लेकिन उतनी ही राशि बिल्डिंग फंड में से कम करके उसको कैपिटल फंड में शिफ्ट कर देते हैं। अगर मैं यहाँ 3 लाख कम ना करता तो नीचे 3 ना जुड़ता, टोटल तो मेरा फिर भी बराबर आता, लेकिन थोड़ा सा गलत महसूस होता कि ऐसे लगता है जैसे हमारे पास बिल्डिंग फंड इतना पड़ा है, 5 लाख पड़ा है, जबकि बिल्डिंग फंड हमारे पास अब 2 लाख पड़ा है। इसके लिए इसको ऐसे कर दे। तभी तो कहा गया है कि जो accounts is art, maintaining accounts is art, तो आर्ट भी है, साइंस तो है ही एज वेल एज साइंस, और आर्ट भी है, तो इसीलिए ये एक शो करने का तरीका है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आ गया होगा कि जितने की कंस्ट्रक्ट हो जाएगी, क्योंकि उसकी संपत्ति का निर्माण हो गया, तो उतनी ही राशि फंड में से कम करके कैपिटल फंड में शिफ्ट कर देंगे। अब वो पक्का हमारा पार्ट बन गया। जब 2 लाख रुपए की भी कंस्ट्रक्ट हो जाएगी, उधर बिल्डिंग बढ़ जाएगी और इधर 2 लाख रुपए भी कैपिटल फंड में शिफ्ट हो जाएगा, और ऐसे बिल्डिंग फंड एक दिन खत्म हो जाएगा। होना ही है, जब उसका यूज हो जाएगा तो खत्म हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये आपको समझना है। ओके, ठीक है, तो मैं समझता हूं आपको ये सारा समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे चलते हैं बच्चों। स्पेसिफिक फंड एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जहां तक मैं समझता हूं यदि एक अच्छा सा क्वेश्चन बनता है तो उसमें ये अपनी जगह रखता है, इसलिए इसे थोड़ा और अच्छे से समझने के लिए एक एग्जाम्पल का सहारा लेते हैं। देखिए, so how you would deal with the following items while preparing the income and expenditure account of Azad Club Hisar for the year ending 31st March 2020, यानी 2020, and balance sheet as at that date in the following alternative cases. आपको अलग-अलग केस दिए हुए हैं। पहला केस है match expenses occurred rupees 1 lakh, 1 lakh रुपए मैच का खर्चा हुआ और कुछ नहीं दिया, सिर्फ 1 लाख मैच एक्सपेंसेस है, मैच फंड नहीं है। तो बताइए क्या करेंगे इसका, क्योंकि सिर्फ मैच एक्सपेंसेस है, ऐसी कंडीशन में एक्सपेंसेस साइड में, एक्सपेंडिचर साइड में लिखेंगे टू मैच एक्सपेंसेस 1 लाख। ये केस नंबर 1। यस, क्लियर हो गया।
Number two, case number two, अब इसे टू बना देते हैं। Match fund on first April 2019 was rupees fifty thousand. हमारे पास इस वर्ष की पहली तारीख को पचास हजार रुपये मैच फंड था, तो वो मैच फंड हमारा यहाँ लाइबिलिटी में आएगा। Match fund on on first April 2019 पचास। ये पिछले बैलेंस शीट रहा होगा, पिछले साल रहा होगा, पिछले साल से ये मैच फंड हमारे पास पचास हजार आगे आ गया। Match expenses occur during the year rupees one lakh, एक लाख का खर्चा हुआ। तो देखा जाए तो पचास हजार हमारे पास फंड है और एक लाख खर्चा है। इसको देखते हुए तो यहां पर आना चाहिए एक लाख खर्चे में से पचास हजार फंड हटा के, लेकिन थोड़ा सा और आगे चले तो आगे देखिए क्या लिखा है, match expenses, sorry further match fund received rupees two lakh, दो लाख रुपए और मैच फंड मिला during the year ending thirty first March twenty twenty. इस साल दो लाख का और मैच फंड मिला, इसलिए वहां ना जाकर यहां होगा ऐड एडिशन ड्यूरिंग 2019-20। कितना जुड़ गया? दो लाख। कितना हो गया? दो लाख पचास हजार। ठीक है, और क्योंकि कहता है मैच के खर्चे एक लाख रुपए हुए हैं तो एक लाख रुपए इसमें से लेस कर दो, less match expenses one lakh rupees, इसलिए आपका डेढ़ लाख रुपए मैच फंड बचा है। बताइए क्लियर है कि पचास हजार पहले था, दो लाख और जुड़ा, ढाई लाख हुआ, एक लाख रुपए मैच का खर्चा घट गया, डेढ़ लाख रह गया। केस नंबर दो भी खत्म। अब केस नंबर तीन, केस नंबर तीन में है, आधा क्वेश्चन सेम है। Match fund on first April 2019 was 50,000, वही का वही हो गया, पचास का पचास। Match expenses occur during the year one lakh, वही एक लाख रुपए है। Further match fund received rupees two lakh during the year, वही दो लाख रुपए और मिले, ठीक है। और आगे है, ठीक है, वही दो लाख रुपए हो गया। और आगे है ten percent match fund investment as on first April 2019 was rupees forty thousand. इस साल की शुरुआत के दिन ही, यानी पिछले वर्ष से चालीस हजार मैच फंड इन्वेस्टमेंट में भी था। तो मैच फंड इन्वेस्टमेंट तो आपकी एसेट्स होगी क्योंकि इन्वेस्ट किया हुआ है, तो मैच फंड इन्वेस्टमेंट वो भी टेन परसेंट है और ऑन फर्स्ट अप्रैल 2009, एक अप्रैल 2019 से, यानी पहले से ही है तो साल के शुरुआत में तो है ही ना। उससे आगे लिखा है interest received on match fund investment तीन हजार, तीन हजार पे ब्याज मिला। अब देखा जाए तो मुझे इससे तीन हजार जोड़ना चाहिए ब्याज, क्योंकि जब मैच फंड से संबंधित ब्याज मिला है तो इसी में जुड़ेगा। लेकिन टोटल कितना बनता है, चालीस हजार पे दस परसेंट से एक साल का मुझे चार हजार ब्याज मिलना चाहिए। तो यहां पर चार हजार जोड़ा जाएगा, add interest on match fund received rupees three thousand plus one accrued rupees one thousand. Total मिलाकर इसमें आप चार हजार जोड़ेंगे, ठीक है, ये चार हजार जोड़ेंगे तो चार हजार रुपये जोड़ेंगे तो जहां ये एक लाख पचास हजार होना था, यहाँ पर एक लाख चौवन हजार रुपये हो जाएगा। बोलिए, एक लाख चौवन हजार, ठीक है।
अब क्योंकि तीन हजार तो मिल चुका था पर एक हजार तो अभी भी मिलना बाकी था ना, तो वो आपकी एसेट्स हो जाएगा accrued interest on match fund investment. लीजिए एक हजार रुपया आपका यहाँ हो जाएगा। हो गया क्लियर? इस तरीके से हम इन पॉइंट्स को समझ पाए हैं कि किस प्रकार से इनको किया जाता है। अच्छा बच्चों, अगर बाय the वे जैसे ये तो स्पेसिफिक से संबंधित है, दूसरी तरफ जनरल फंड है ना, अगर by the way general fund से संबंधित इनकम हो, जैसे जहां ये मैच फंड इन्वेस्टमेंट है, इसी तरह से हम सिंपल फंड भी तो इन्वेस्ट कर सकते हैं जो हमारे जनरल फंड हैं, तो यदि उससे प्राप्त इनकम होगी तो वो आपकी इनकम में आएगी, फिर वो यहां स्पेसिफिक फंड में नहीं जुड़ेगी, यहां आएगी। ठीक है। और आउट एक्रूड है, एक्रूड तो रहेगी रहेगी <coughs> जितनी एक्रूड बची हो वो एक्रूड रहेगी। ठीक है बच्चों, ओके। तो मैं समझता हूं कि ये चैप्टर यहीं पे समाप्त कर देना, ये लेक्चर यहीं समाप्त कर देना चाहिए। आ, उसके बाद एक पूरा फुल फ्लैश क्वेश्चन करेंगे कि कैसे opening balance sheet, closing balance sheet और साथ में इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनाया जाता है, किन बातों का ध्यान रखा जाता है। तो इससे नेक्स्ट लेक्चर में हम एक फुल फ्लैश क्वेश्चन करेंगे। ठीक है बच्चों, ओके, बाय बाय, टेक केयर।